नमस्कार हरी प्रेमियों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है हरी प्रेमियों कैसे हैं आप उमीद है आप सब अच्छे होंगे आईए आज का परसंग सुरू करते हैं आज का परसंग है भूल कर भी नहीं पहननी चाहिए इन लोगों को तुलसी की माला नहीं तो हो सकते हैं फाइदे की जगे नुकसान हरी प्रेमियों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकोन को जरूर दबा लीजिए ताकि आप तक हमारे सारे नोटिफिकेशन पहुंच सके क्योंकि आपका एक भी सब्सक्राइब हमारे लिए बेहत मायने रखता है आईए जानते हैं क्यों नहीं पहननी चाहिए इन लोगों को तुलसी की माला हरी प्रेमियों तुलसी के पोदे को घर में लगाने पर बहुत ही शुब माना जाता है मुख्य तोर पर हिंदु धरम के लोग तुलसी की माला जरूर पहनते हैं ऐसा माना जाता है कि तुलसी की माला आपके लिए बहुत ही फायदे के लिए हो सकती है तुलसी की लकड़ी को भगवान श्री कृष्ण और उनके अन्युयाईयों के लिए सबसे ज्यादा पवित्र माना जाता है अपने आध्यात्मिक महतो और रोग डिरोतक होने के कारण इसे तुलसी की माला को जियोतिस में विशेस्थान दिया गया है तुलसी माला जो तुलसी की पवित्र लकड़ी से बनाई जाती है यह माला धान करने वाले के लिए सकारात मक्ता और दिवे संकेत देने की शमत लाती है जहां पर तुलसी की माला आपके लिए बहुत ही फायदा करती है वहां पर कुछ लोगों के लिए इसे धान करने के लिए हमारे जोतिस में मना की जाती है इसे धान करने के कुछ विशेस नियम होते हैं जिन का पालन करना बहुत ही जरूरी होता है आईए जानते हैं किन लोगों को यह तुलसी की माला धारन नहीं करनी चाहिए नमबर एक तुलसी की माला गरवती इस्त्रियों के लिए मना की गई है इससे पहले कुछ सावधानिया बरतने की सला दी गई है इसे धारन करने से मना इसलिए किया गया है कि तुलसी की मालग रवती इस्त्री को धारन नहीं करने चाहिए क्योंकि विशेश कर पहले तिमाही में गरब जब धारन किया होता है तो पहले तिमाही में से बिलकुल धारन नहीं करना चाहिए क्योंकि तुलसी की तासिर गरम होती है और इसका असर बच्चे के विकास पर पड़ सकता है नमबर दो मास्ट मदिरा जो सेवन करते हैं उनको तुलसी की माला नहीं पहने चाहिए इसके फायदे की जगए नहीं तो नुक्षान हो सकते हैं इसके साथ ही कभी भी तुलसी की माला पहने वाले आदमी को तामसिक भोजन भी नहीं गरहन करना चाहिए क्योंकि तुलसी जी भगवान श्री विश्णु भरी की पीरिया मानी गई है यदि इसकी लकडियों से बनी हुई माला आप नियम के अनुसार नहीं धारन करते तो भगवान विश्णु जी करोध कर सकते हैं नमबर तिन मासिक धरम के समय तुलसी की माला को नहीं पहना चाहिए तुलसी की माला बहुत ही पवीतर होती है इसे मासिक धरम के दुरान पहने या फिर इसे सपर्स करने से भी मना किया गया है अगर आप पीरियड के दुरान इस माला को धारन करते हैं पहनते हैं तो इसकी पुईतर तक कम हो सकती है और इसके नकारातमत परभाव आपको नजर आ सकते हैं इसके अलावा बिमारी या किसी अन्य सारीरिक समश्य के होते हुए भी इस माला को नहीं पहननी चाहिए ऐसा माना जाता है कि पहले से कमजोर शरीर में तुलसी की माला धान कने से इसके नकारातमत पर भाव दिखाई देने लगते हैं नमबर चैर असुद विचारों वाले लोगों को तुलसी की माला नहीं पहननी चाहिए जिन लोगों के मन में दूसरों के प्रती भावना दुर भावना रहती है और जो हमेशा ज्छूट बोलते हैं उन्हें सगस पसंद ही नहीं है किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए तुलसी की माला पहनने के बाद और जूट भी नहीं बोलना चाहिए किसी से लड़ाई भी नहीं करनी चाहिए नहीं तो आपके जीवन में इसके नेगेटिव परभाव हो सकते हैं तुलसी की माला बहुत ही आस्था का परतिक है इसलिए इस माला को सिर्फ उन ही लोगों को पहनना चाहिए जो भगवान में विश्वास रखते हैं कभी भी तुलसी माला को फैसन के तोर पर नहीं पहना चाहिए हरी प्रेमियो तुलसी की माला के फाइदे भी बहुत है तुलसी की माला पहनने से नेगेटिविटी भी खत्म होती है आध्यात्मिक सुरक्षा और भगवान का शिर्वाद में मिलता है माला इस माला का उप्योग अक्सर मंतर चाप और ध्यान के दोरान पर्मात्मा के साथ संबंध बढ़ाने के लिए किया जाता है इसके और भी कई लाब हैं हमारे जोति सास्तर के नुसार शनी की साड़ सती या फिर सनी के दूस प्रभाव को दूर करने के लिए तुलसी की माला को पहनने की सलाह दी जाती है नमबर दो हमारे जोति सास्तर में एक शक्ति शाली सूरिय तुलसी माला पहनने के प्रभाव को भी प्रभावित कर सकता है यदि किसी व्यक्ति की जनम कुंडली में सूरिय निमन है तो उसको तुलसी की माला जरूर पहननी चाहिए नमबर तिन किसी आदमी की जनम कुंडली में चन्दर्मा गस्तिती और उसके प्रभाव उनकी भावना तमक और मांसिक भलाई को निर्धारित करने में جो महत भूमिका निवादी है यदि चनम कुंडली में चंदरमा कमजोर है तो तुलसी माला पहनने से उसका बहुत ही फायदा मिलने वाला है तुलसी की माला पहनने के अनगनित फायदे है लेकिन इसके नियमों को पालन करना बहुत ही जरूरी है इसके नियमों को पालन करने की हर किसी को सला दी जाती है अगर आप यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए हरी प्रेमियों, जैश्री श्रिश्णा